नमस्कार दोस्तों, हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में सभी सैनिक, भूतपूर्व सैनिक, जेसीओस जो हमारे जवान हैं भाई हैं, उनके लिए है। जी हाँ दोस्तों, वन रैंक वन पेंशन को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने कही बड़ी बात। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों हम आपको डिटेल से बताते हैं। तो दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर रहे हैं। तो वन रैंक वन पेंशन पर सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से कही बड़ी बात। रक्षा मंत्रालय ने कहा कि जो स्कीम में किए गए परिवर्तन को कोई कोर्ट नहीं जांच सकता और आगे ये भी कहा गया कि जो केंद्र सरकार ने उसकी वित्तीय जो व्यवहार्यता जांचने के बाद ही उसे मंजूरी दी थी। तो सुप्रीम कोर्ट एक पूर्व जो सैन्यकर्मी की याचिका पर सुनवाई कर रहा था। पूर्व सैन्यकर्मी ने ओ आर ओ पी में वार्षिक संशोधन की गुजारिश की थी। साथ ही साथ जो पेंशन को पूर्व सैन्यकर्मी की 2014 की सैलरी के हिसाब से तय करने को कहा गया था। फिलहाल जो स्कीम के तहत फिलहाल संशोधन पाँच साल के बाद होना तय किया गया है। वही पेंशन को 2013 की सैलरी के हिसाब से फिक्स भी किया गया है। दोस्तों जो अब ओ आर ओ पी जो इसमें खर्च हुआ है, कितना पैसा खर्च हुआ है, उसके बारे में भी दोस्तों हम आपको बताते हैं। थोड़ा सा जिक्र इसके बारे में भी कर लेते हैं, कितने करोड़ रुपए इस पर खर्च हुए हैं अब तक के। जो ये याचिका 2016 में दायर हुई थी, अब सरकार ने इसका जवाब देते हुए कहा कि जो एफिडेविट दाखिल किया गया है, रक्षा मंत्रालय ने बताया है कि ओ आर ओ पी के तहत जो वार्षिक आवर्ती व्यय है सात हज़ार एक सौ तेईस पॉइंट तीन आठ करोड़ रुपए का है और इस स्कीम को 1 जुलाई 2014 से लागू किया गया था। तब से अब तक का जो कुल जो खर्च हुआ दोस्तों बयालीस हज़ार सात सौ चालीस पॉइंट दो आठ करोड़ रुपए इस पर खर्च किए जा चुके हैं। दोस्तों एफिडेविट में लिखा गया है किसी पॉलिसी पर जो निरंकुशता के आधार पर सवाल किया जा सकता है, लेकिन ना तो याचिकाकर्ता के पास यह अधिकार है और ना ही कोर्ट का यह जो सत्य क्षेत्र है वह जो परमादेश दे। सिर्फ सरकारी एजेंसी के पास ही किसी स्कीम की रूपरेखा तैयार करे और उसे लागू करने का जो तरीके हैं तय करने का अधिकार है। इस पर दोस्तों जो वन रैंक वन पेंशन में हुए बदलाव को जांच नहीं कर सकता कोर्ट, ऐसे ने केंद्र सरकार से कहा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं दोस्तों जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।